हेलो दोस्तों, मैं FIROZ BADSHAH आप सभी को हमारे इस YouTube channel FIROZ BADSHAH Art पे तहे दिल से स्वागत है। दोस्तों, आज किस वीडियो के अंदर आप सीखोगे zomato application में अकाउंट कैसे क्रिएट करते हैं यानी बनाते हैं। दोस्तों, नाम तो सुना ही होगा, zomato पर ऑनलाइन फूड ऑर्डर करने के लिए आपके पास zomato की एक अकाउंट होना ज़रूरी है, तभी आप zomato पर फूड ऑर्डर कर पाएंगे आसानी से। चलिए इस वीडियो में जानते हैं किस तरह zomato application में एक अकाउंट को क्रिएट करते हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
सबसे पहले आप अपने zomato app को ओपन करेंगे। अगर आप डाउनलोड नहीं किए होंगे तो सबसे पहले प्ले स्टोर में जाएंगे और यहाँ पे zomato सर्च करेंगे। इसके बाद आप इसे इंस्टॉल कर लेंगे। इसके बाद आप ओपन वाले बटन पे क्लिक करेंगे। चलिए मैं ओपन करता हूँ। ओपन करते ही आपके सामने ये ऐप इस तरह से ओपन हो जाती है। इसके बाद आपको यहाँ पे अलाउ कर देना है। अलाउ करते ही आपके सामने इस तरह से आ जाता है। और आपको बता दें यहाँ पे आपको जो है अपने मोबाइल नंबर से अगर आपको जो है अकाउंट को बनाना हो तो आप यहाँ पे अपने फ़ोन नंबर को एंटर करेंगे। उसके बाद आप जो है सेंड ओटीपी पे क्लिक कर देंगे। अगर आप ईमेल से बनाना चाहते हैं तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। अगर फेसबुक अकाउंट से बनाना चाहेंगे तो आप इस पर क्लिक करेंगे। अगर आप जीमेल अकाउंट से बनाना चाहते हैं तो आप इस पर क्लिक करेंगे। इस तरह से जो है आप क्लिक करके ओटीपी आएगा, ओटीपी को यहाँ पे एंटर करेंगे। इसके बाद आप इसका अकाउंट को बना सकते हो। चलिए मैं यहाँ पे अपने मोबाइल नंबर को एंटर करता हूँ। मैंने यहाँ पे मोबाइल नंबर को एंटर कर दिया है। इसके बाद आपको सेंड ओटीपी वाला ऑप्शन मिल जाता है, इसी पर आपको क्लिक कर देना है। चलिए मैं इस पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करते ही हमारे इस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा। ओटीपी आते ही आप यहाँ पे अपने ओटीपी को एंटर कर लेंगे। चलिए मैं यहाँ पे एंटर करता हूँ। एंटर करते ही आपके सामने इस तरह से आ जाता है। इसके बाद आप अपने नाम को यहाँ पे एंटर करेंगे। यहाँ पे आप अपने नाम को एंटर करेंगे। इसके बाद ईमेल आईडी को यहाँ पे एंटर करेंगे। उसके बाद कंटिन्यू कर देंगे। चलिए मैं अपना नाम को एंटर करता हूँ। उसके बाद ईमेल आईडी को डालता हूँ। मैंने अपना नाम को यहाँ पे एंटर कर दिया है। इसके बाद अपने ईमेल आईडी को यहाँ पे एंटर करेंगे। तो चलिए मैं यहाँ पे एंटर करता हूँ। मैंने अपना ईमेल आईडी को भी यहाँ पे एंटर कर दिया। इसके बाद आपके सामने कंटिन्यू वाला बटन दिख रहा होगा, इसी पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने वेरीफाई कर लिया जाएगा, आप यहाँ पर देख लेंगे। इसके बाद आपका अकाउंट यहाँ पे क्रिएट हो गया है, आप यहाँ पर देख सकते हो। जो कि ऊपर में आपके सामने दिख रहा होगा यहाँ पे एक आइकन, जो कि आपका प्रोफाइल इसी में है, इसी पर आपको एक बार क्लिक करना है। तो आपके सामने यहाँ पे दिख रहा होगा आपका अकाउंट यहाँ पे है। व्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करके देख भी सकते हो। साथ ही अगर आप अपने अकाउंट में अपने एड्रेस को फुलफिल करना है तो आप यहाँ पे क्लिक कर देंगे एड्रेस बुक वाले ऑप्शन पे, जो कि आप अपना एड्रेस को यहाँ पे एंटर करेंगे। चलिए मैं ऐड एड्रेस वाले ऑप्शन पे क्लिक करूँगा, जो कि यहाँ पे दिख रहा होगा एड्रेस को फिलअप करने के लिए। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं, क्लिक करते ही आपको यहाँ पे आपका लोकेशन ऑटोमेटिक डिटेक्ट कर लेगा। इसके बाद कंफर्म लोकेशन एंड प्रोसीड वाले ऑप्शन पे जैसे आप क्लिक करते हैं, क्लिक करते ही आपके सामने इस तरह से आ जाता है। इसके बाद आपके सामने आ जाएगा यहाँ पे कंप्लीट एड्रेस वाला ऑप्शन, साथ ही फ्लोर ऑप्शनल है और how to reach optional है। आपका एड्रेस किस प्रकार का है आप यहाँ पे चूज कर लेंगे, जो कि हाउस, वर्क, होटल, अदर है।
चार यहाँ पे ऑप्शन दिए गए हैं, आप यहाँ से चूज कर सकते हो। चलिए मैं अपना फुल एड्रेस को यहाँ पे फुल फिल कर लेता हूँ। इस तरह से आप अपने एड्रेस को फिलअप करेंगे। इसके बाद आप सेव एड्रेस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने आपका एड्रेस यहाँ पे फुलफिल हो जाता है। आप यहाँ पर देख सकते हो आपका एड्रेस यहाँ पे दिख रहा होगा। अब आपको क्या करना है, बैंक हो जाना है। अब आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना है, आपका अकाउंट यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। अगर आप चाहते हैं कि अपने अकाउंट को देखें तो व्यू एक्टिविटी वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करके चेक भी कर सकते हो। इस तरह से क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही आपका अकाउंट यहाँ पे ओपन हो जाता है। आप अपने अकाउंट को एडिट भी कर सकते हैं। एडिट करने के लिए आपके सामने एडिट प्रोफाइल वाला ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करके आप अपना फ़ोटो भी यहाँ पे लगा सकते हो। इस पर क्लिक करके साथ ही आप अपने नाम को बदल सकते हो और यहाँ पे आप अपने मोबाइल नंबर बदल सकते हो। इस तरह से जो है आप अपने zomato application पे फूड ऑर्डर करने के लिए अपने अकाउंट को, आईडी को बना सकते हो। तो मैं आशा करता हूँ कि यह वीडियो आपको बहुत ही पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कर देना। हमारे इस चैनल पे आप नए होंगे तो हमारे इस चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलेंगे। चलिए फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, दीजिए इजाज़त। Thank you so much.